आज लोग सभा में राजस्तान सहे देश भर के किसानों की संपून कर्ज माफी की मांग उठाई किसानों की आर्थिक स्थिती पच्छी पर लाने के लिए किसानों की कर्ज माफी जरूरी है इस मुद्दे के दोरान कॉंग्रिस पार्टी द्वारा राजिस्तान विदान सबत चुनाओ 2018 के उनके जन घोषना पत्र में किसानों की कर्ज माफी का वादा करने तथा कॉंग्रिस के नेता राहुल गाली द्वारा दस दिनों में कर्जा माफी करने की घोषना की तरफ सदन क ध्यान आकरशित करते हुए कहा कि इस तरह की जूटी घोशनाओं के माध्यम से मतदाताओं के साथ धोका करने वाले राजनेतिक दलों पर आपराधिक मुकदमा दर्ज किया जाएं। इसी बात को लेकर बात दे होंगे। दस दिरों पर किसानों की संपूर्ण करजमापी की बात कई बोले बाले राजस्तान के किसानों को ठगा उनका बोट लिया और कांग्रेश कल जेपूर में जब कांग्रेश पार्टी एक में लुको साहबी आपका गोशनापत्र है यह मैं देख रहा हूं आपके उन्हों नामी तो लिया क्या हो गया तो नामी नहीं लेंगे आप बोलिया राउल गांदी जी रादस्तान के अंदर सबा करके आया और उन्होंने बोला कि अगर कॉंग्रेश की सरकार आई तो दस दिन में किसानों का संपूर्ण करजमाप करेंगे सबापती मोदे दस दिन के अंदूर संपूर्ण करजमाप की बात करी और किसान का रादस्तान में कॉंग्रेश के सत्ता के अंदर आना के बाद किसान हाथ में चा करने को मजबूर है कल कॉंग्रेश पार्टी ने जेपूर के अंदर रेली करके राउल गांदी जी ने छाती को पीट बता दिया कि पीट में छूरा गोंपा बता ही आप यह आला कॉंग्रेस पार्टी के सबादी बोदे मैं मांग करूंगा कि ऐसे दल ऐसे राजनितिक दल जो गलत तक्तिया पर आदारित कर्ज माफी की बात करते हैं जो जूटे लोग लुआ उन्हें वादे करके गोश ऐसे गोशनापतर यह लागू नहीं करें जनता को बरगिला के कॉंग्रेस पार्टी ने कल जैपूर में जो एक फ्लॉप किया और जो यह मैरी मांग है कि एक एक बने कानून बने और जूटे गोशनापतर जो भी पार्टी करते हैं झूटी गोशनाओं का अधार पर वोट कोई नाम नहीं जाएंगा रकॉर्ड में